हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखने वाले हैं comparison between new A class limousine versus A thirty five A M G, जो कि लिमोजीन का ए एम जी वर्जन है। तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसकी फ्रंट लुक से। अगर आप ए क्लास के अंदर देखते हैं तो इसके अंदर आपको हाई परफॉर्मेंस एलईडी के साथ में फ्रंट की जो ग्रिल है वो सिंगल क्रोम ग्रिल में मिलती है हमें, और जो इसका बम्पर है वो हमें अवंतगार्ड Design के अंदर मिलता है। यहीं अगर हम A thirty five A M G की तरफ देखें तो इसके अंदर आपको सिंगल ए एम जी ग्रिल मिलती है विद डुअल सिल्वर क्रोमिंग, और नीचे बम्पर में भी आपको काफ़ी क्रोमिंग मिलेगा, साइड के फिन्स में भी और नीचे स्पॉइलर के अंदर भी। अब आते हैं इसके टायर पे, तो स्टार Design के अंदर 18 इंचज़ के टायर आते हैं इसके अंदर, जिसका साइज़ है two thirty five forty Z R eighteen. ये रन फ्लैट टायर्स होते हैं। प्लस जो इधर हमारे पास A200 limousine है, इसके अंदर हमें two zero five fifty five R seventeen, तो ये सत्रह इंच के अलॉय व्हील्स आते हैं। इसके अंदर हमें थोड़ा क्रोमिंग के साथ ब्लैक शेड भी मिलता है। इस ए थर्टी फाइव के फेंडर में हमें टर्बो फोमेटिक की बैजिंग मिलती है। डोर हैंडल्स जो हैं वो हमें क्रोम के साथ में मिलते हैं, और अंदर की जो Trim है वो हमें ब्लैक कलर शेड में मिलती है, जिसके अंदर आपको red seat belt, red stitching, A M G floor mats, थोड़ा कार्बन फिनिशिंग का Design दिया हुआ है जो सामने डैशबोर्ड है उसके अंदर। और जो ये Trim है ये सिल्वर फिनिशिंग के अंदर दी हुई है, एल्यूमिनियम फिनिशिंग के अंदर। आप अगर नीचे सीट्स देखें तो रेड स्टिचिंग आपको दिखेगी, और इसके अंदर हमें नीचे ए एम जी के मैट्स भी दिख रहे हैं, और ए एम जी की इल्यूमिनेटेड स्कफ प्लेट भी मिलती है हमें बोथ फ्रंट डोर्स के अंदर। यहीं हम इसका फिर गेट क्लोज करते हैं तो हम देख सकते हैं जो चारों डोर हैंडल्स हैं वो क्रोम फिनिशिंग के साथ में, और नीचे भी क्रोम की फिनिशिंग दी हुई है अंडर बॉडी जो इसका रनिंग बोर्ड है। अगर आप यही चीज़ A200 में देखें तो डोर हैंडल आपको बॉडी कलर मिलता है और नीचे क्रोम पैनल नहीं मिलता। मर्सिडीज़ की इल्यूमिनेटेड प्लेट मिलती है इसके अंदर, और Mercedes Benz के ही मैट्स आते हैं इसमें। और अंदर का जो ये पूरा इंटीरियर है ये बेज और ब्लैक फिनिशिंग के साथ में है, और इसमें आपको वुडन Trim भी मिलती है। अब हम इसको भी क्लोज़ करके दोनों कार्स के रियर में आते हैं। और यहाँ से आप डिफरेंस भी चेक कर सकते हो साइड पैनल्स का, अलॉय व्हील्स का, साइड डिज़ाइंस का। और जब हम रियर में आते हैं तो आप देखेंगे A thirty five A M G के अंदर आपको ए एम जी की बैजिंग मिलती है और एक साइड पे ए थर्टी फाइव लिखा आता है। नीचे जो दोनों गाड़ी के एग्जॉस्ट हैं वो ए थर्टी फाइव के अंदर डिफरेंट हैं, A200 के अंदर डिफरेंट हैं। A200 की लेकिन लाइट्स दोनों कार्स की सेम मिलेंगी आपको इसके अंदर। और A thirty five A M G में आपको रियर पार्किंग कैमरा के साथ साथ ऑल सराउंड सेंसर्स भी मिलते हैं। A thirty five A M G के अंदर जैसे आप देख सकते हो कि इंटीग्रेटेड स्पॉइलर आता है जो कि परफॉर्मेंस में काफ़ी हेल्प करता है ब्रेकिंग के अंदर भी और कार का एरोडायनामिक्स को मेंटेन करने के लिए भी। नीचे डुअल एग्जॉस्ट आते हैं और जो नीचे का बम्पर है उसके अंदर भी फिन्स दिए हुए हैं, साइड्स में भी और अंडर बेली के अंदर भी, बट लाइट्स ही बस सिर्फ सेम है, बाकी पीछे से पूरी गाड़ी चेंज है। अब एक बार A thirty five A M G का इंटीरियर भी देख लेते हैं हम लोग। इंटीरियर में कलर के अलावा हमें स्टीयरिंग व्हील भी चेंज मिलता है, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील आता है और इसके अंदर क्रोमिंग वाला काम काफ़ी ज़्यादा हुआ हुआ है और इसके अंदर हमें रेड स्टिचिंग भी मिल जाती है देखने को।
थोड़ा पैनल भी इसका कार्बन फिनिशिंग टोन में है। अब आते हैं इसके मेन पार्ट पे, जो दोनों गाड़ियों के इंजन्स हैं। तो हम पहले देखेंगे A200 का इंजन। ये एक 1332 सीसी का इनलाइन फोर सिलेंडर इंजन है, 163 हॉर्स पावर है, 250 एनएम टॉर्क है, seven speed DCT gear box आता है इसमें, 8.3 सेकंड 0 टू 100 और टॉप स्पीड इसकी अप्रॉक्सीमेटली होती है 230 किलोमीटर्स पर आवर। इसके अंदर हमें एट ईयर्स अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी इंजन, गियरबॉक्स और ट्रांसमिशन की मिलती है। नॉर्मल सिटी ड्राइव और प्रैक्टिकल कंडीशंस में चलाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब एफिशिएंट है ये इंजन। अब हम आते हैं A35 AMG के इंजन पे, जो कि एक टू लीटर टर्बो इंजन है। 1991 CC inline four cylinder AMG speed shift इसके अंदर सेवन स्पीड गियर बॉक्स आता है, 306 हॉर्स पावर है, 400 एनएम टॉर्क है, इसका जीरो टू हंड्रेड सिर्फ 4.8 सेकंड्स है, इसकी टॉप स्पीड 250 किलोमीटर्स है इलेक्ट्रॉनिकली रिस्ट्रिक्टेड और ये एक फोर व्हील ड्राइव कार है। इसके अंदर फोर व्हील ड्राइव फोरमैटिक भी आता है मर्सिडीज़ की साइड से, क्योंकि इतना पावर हैंडल करने के लिए इस साइज़ की कार को टोटल ग्रिप चाहिए रोड पे और ये एक प्रॉपर स्पोर्ट्स कार वाला फील देती है। अब कुछ फीचर्स हम पास से देखते हैं कि हेडलैम्प्स के अंदर अगर आप देखो A35 AMG के अंदर मल्टी बीम एलईडी हेडलैम्प्स आती है, जिनकी रेंज 650 मीटर्स की होती है और ये अडेप्टिव हाई बीम के साथ आती है। यहीं A200 के अंदर हाई परफॉर्मेंस एलईडीज आती हैं जिसकी रेंज 400 मीटर्स होती है। ये भी मोर देन सफिशिएंट है फॉर इंडियन रोड्स इस सेगमेंट की कार के अंदर। अब एक बार इंटीरियर देखेंगे तो A35 AMG के अंदर आपको जो सामने सेंटर डिस्प्ले है, यहाँ पे आपको AMG display मिलता है। एसी वेंट्स दोनों गाड़ियों में सेम है, 64 कलर एम्बिएंट लाइटिंग है। Trim का डिफरेंस है यहाँ पर, two zone automatic AC same है, नीचे का जो कंसोल है जहाँ टच पैड है, डायनामिक कंट्रोल्स हैं, वो सब सेम है। यहाँ तीन फंक्शन हमें चेंज मिलते हैं, manual mode, traction control off करने के लिए और सस्पेंशन सेटअप। सस्पेंशन के अंदर भी आप तीन मोड्स के अंदर एडजस्ट कर सकते हो कि कितना कंफर्ट या कितना डायनामिक चाहिए आपको। और जो सेंटर का ये ट्रे है इसको हम ओपन करते हैं, आपको दो कप होल्डर्स और वायरलेस चार्जिंग सेम मिलेगी जैसे A200 के अंदर आती है। बर्मेस्टर सराउंड सिस्टम इसमें मिलता है हमें 590 वाट्स के साथ में। A200 में मर्सिडीज़ ओरिजिनल स्पीकर्स ही आते हैं, उसका आउटपुट मर्सिडीज़ कहीं शो नहीं करती। 16 लाख के प्राइस डिफरेंस के अंदर। Choice is yours. Thank.